एक दिन राधिका और उसकी सास को घर पर अकेले रहना पड़ गया था। तब विजय जाते जाते कहता है,
सुनो, ताला लगा के सोना, अच्छे से खिड़की दरवाजे चेक कर लेना और और मम्मी का बीपी भी चेक कर लेना।
हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप आराम से जाइए शादी में, मैं मम्मी जी का पूरा ख्याल रखूंगी।
और अपना ख्याल भी रखना।
हाँ जी हाँ जी, अपना भी रखूंगी, अब जाइए ना आप। थोड़ी देर बाद गांव में जीप पर लगे एक स्पीकर से अनाउंसमेंट होती है। जीप वाला आदमी कहता है,
सुनिए सुनिए, गांव में चोरी होने की वारदातें काफी बढ़ गई है, इसलिए सावधानी बरतें, अपनी खिड़की दरवाजे सही से बंद कर लें। अरे राधिका, सुना तुमने? मुझे तो बड़ी घबराहट हो रही है।
नहीं मम्मी जी, आप घबराइए मत, मैं हूं ना। मैंने सारे खिड़की दरवाजे बंद कर दिए हैं और कुछ भी होता है तो पुलिस का नंबर तो है ही मेरे पास।
अच्छा, मेरी तो सांसें तेज चल रही है बेटा। एक तो ये विजय भी घर पर नहीं है।
मम्मी जी, वो भी जल्दी ही आ जाएंगे, मेरी अभी फोन पर बात हुई थी। आप बस रिलैक्स रहिए। उधर दूसरी तरफ दो चोर रात में गांव में चोरी करने का प्लान बनाते हैं।
दोनों सास बहू अकेली है उस घर में।
अच्छे से पता लगाया नो?
हाँ, कोई और नहीं है घर पर। अच्छा मौका है हाथ साफ करने का।
अरे वाह, अब आएगा मजा।
देर रात को जब सब कुछ सुनसान होता है, दोनों चोर गांव की तरफ निकल जाते हैं।
अरे कौन सा घर है?
वो कोने वाला, तुम बस मेरा पीछा करो।
ठीक है ठीक है।
दोनों दबे पांव बचते बचाते राधिका के घर के बाहर तक पहुंच जाते हैं।
ये सास बहू बड़ी चालाक है। कितना कस के सब बंद किया हुआ है, एक भी खिड़की नहीं खुल रही।
चोर खिड़की खोल ही रहा होता है कि तभी बिजली जोर से कड़कती है और चोर डर जाता है। राधिका की सास भी चौंक कर उठ जाती है।
राधिका!
राधिका भी उठ जाती है। क्या हुआ माँ जी? घबराइए मत, मैं आपके पास ही हूँ।
तुमने कुछ आवाजें सुनी?
माँ जी, बस बिजली कड़की है, आप बेवजह परेशान हो रही हैं। मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ।
ठीक है बेटा।
राधिका जैसे ही पानी लेने के लिए उठती है, उसे खिड़की से चोर की परछाई दिखती है। ये देखते राधिका थोड़ा घबरा जाती है। वो अपनी सास को इशारा करती है। उसकी सास भी चोर को देखकर डर जाती है। शांत हो जाइए मम्मी जी। श, श, श।
अरे मगर कैसे बेटा? हे भगवान, विजय को फोन लगा बेटा।
माँ जी, इस वक्त अचानक वो पहुंच भी नहीं पाएंगे। मैं कुछ करती हूँ, आप बस शांत रहिए। उधर चोर अपने काम में लगा हुआ है। वो सब सामान देख रहा होता है, तभी उसको आवाज आती है। सुनिए जी, देखिए तो खिड़की के पास कोई है। मुझे लगता है चोर है।
अरे इसका पति तो घर पर है।
नहीं नहीं, वो बाहर गया हुआ है, मैंने उसे खुद बस से जाते हुए देखा था।
तो ये बातें किससे कर रही है?
राधिका जानबूझकर जोर जोर से बातें करने लगती है। सुनिए जी, जल्दी आइए ना बाहर, मुझे पक्का शक है कि घर में कोई घुस आया है।
अरे लगता है इसका पति आ गया है। ये दोनों अकेली नहीं है। भोलू की जानकारी तो गलत थी। भागो।
चोर घबराकर जल्दी जल्दी बाहर की ओर भागने लगते हैं। तभी एक चोर का पांव फिसल जाता है, मगर वो फिर से जल्दी से खड़ा होकर भागने लगता है। वो गली के कोने तक पहुंचने ही वाला होता है कि पुलिस उसको पीछे से आके पकड़ लेती है।
अरे रुको तो, किधर भाग रहे हो दोनों? कब से तुम दोनों की तलाश थी हमको।
साहब छोड़ दो हमको साहब।
हमने कुछ नहीं किया। अच्छा, तो इतनी रात को क्या यहाँ जॉगिंग करने आए थे? हवालदार, दोनों को हथकड़ी।
Thank you for watching my video. Please like, subscribe and share us.